हेलो दोस्तों, जय हिंद। स्वागत है मेरे channel defence and sports army में। और फ्रेंड्स, जो आप अपने स्क्रीन पे एक, मेरे सामने एक पीडीएफ देख रहे हो आप, और ये मैं इसके बारे में आप लोगों को कुछ डिटेल देना चाहता हूँ। ये जो पीडीएफ है दोस्तों, ये ASSAM RIFLES की जो बताया गया है इसके अंदर की, आप ध्यान से ज़रा देखो यहाँ पे कि for detail examination of radio operator, और यहाँ पे Jorhat centre common entrance exam 28 नवंबर 2022, Assam Rifles technical and tradesman. दोस्तों ये मैं आपको क्यों ये नोटिफिकेशन दिखा रहा हूँ और क्यों हम इसके बारे में बात कर रहे हैं, इसके बारे में भी मैं पूरा आपको जानकारी दूंगा। बहुत ही वायरली ये जो नोटिस है काफ़ी ज़्यादा फैलाया गया है, ये काफ़ी सारे ग्रुप में शेयर किया गया है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसके ऊपर एक वीडियो बना दी जाए। काफ़ी सारे कैंडिडेट परेशान हो रहे हैं, कह रहे सर ये क्या है, इसके बारे में हमें बताओ, इसमें इस लिस्ट में हमारा नाम नहीं है। और यहाँ जो सबसे एक बड़ी चीज़ है देखने की कि यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है आपके सामने, आप देख सकते हो कि यहाँ पे 25 फरवरी 2023 को आप लोग का डीएमई, जिसे हम डिटेल्ड मेडिकल एग्जामिनेशन बोलते हैं, ठीक है, डीएमई। और दूसरी चीज़ यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे 28 नवंबर 2022, ठीक है, ये आप लोग का क्या था, ये भी आप लोग का डीएमई की ही डेट है। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे दो डेट दी गई है, एक तो यहाँ पे 28 नवंबर की डेट दी गई है और एक यहाँ पे 25 फरवरी 2023 की डेट दी गई है। तो यहाँ पे मैं, मैं आपको बता दूँ दोस्तों, ये एक फ़ेक नोटिफिकेशन है और एक फ़ेक रिज़ल्ट यहाँ पे निकाला गया है। ये किसने किया दोस्तों पता नहीं, लेकिन ये फुल्ली एडिट है। अगर आप ध्यान से देखना चाहते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे इधर आप देखो, यहाँ पे क्या लिखा है, जोरहाट सेंटर के बाद डेट 28 नवंबर को आप ध्यान से देखो तो ये फुल्ली एडिट है, क्योंकि यहाँ पे जिस फॉन्ट में ये पूरा टाइप किया गया है ये उस हिसाब से नहीं है। और दूसरी चीज़ यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर एक ये फेक डेट 2022-23 का ये फेक डेट। अब एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूँ, 28 नवंबर 2022 को कोई भी पेपर नहीं था, ठीक है, किसी भी प्रकार का कॉमन एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं था। जबकि यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ है, जिस भाई ने भी ये एडिट किया है, शायद उसको ये नॉलेज नहीं होगी कि कॉमन एंट्रेंस एग्ज़ाम 28 तारीख को कोई नहीं था। 28 तारीख से पहले ही सारे कॉमन एंट्रेंस एग्ज़ाम और मेडिकल ख़त्म हो चुका था। और दूसरी चीज़, मेडिकल आप लोगों का सितंबर में ही स्टार्ट हो गया था। और यहाँ पे इस बंदे ने फिर से एक बार लिखा हुआ डेट ऑफ डीएमई 25 फरवरी 2023। इन्होंने जिन जिन कैंडिडेट का लिखा हुआ है काफ़ी अच्छी तरीके से एडिट किया है। लेकिन दोस्तों मैं बताऊँ, आपको घबराना नहीं है, ये पूरा फेक है, इसमें कुछ भी सच नहीं है। और जो भाई परेशान हो रहे थे इस नोटिफिकेशन को लेके, मैं बोलूँगा परेशान होने की बात इसमें कुछ भी नहीं है। और यहाँ पे मैं पहले बता दूँ, ललितकोर शिलोंग में दोस्तों किसी भी प्रकार का कुछ भी नहीं होना है, वो आपका हेडक्वार्टर है और हेडक्वार्टर रीजन में आप लोगों का वहाँ पे कुछ भी नहीं होगा। दूसरी चीज़ मैं बता दूँ दोस्तों, अगर आपके पास भी ये नोटिफिकेशन आता है और अगर आपने भी अगर ये नोटिफिकेशन देख रखा है तो पहले मैं बताऊँ, इसको ज़्यादा से ज़्यादा फैलाना नहीं है आपको। जो भी आपको भी भेज रहा है आप उसे डिलीट मार दें, क्योंकि ये फेक है। इसको लेकर के काफ़ी सारे कैंडिडेट परेशान हो जाते हैं और फिर बहुत दिक्कत वाली बात भी हो सकती है इसमें, ठीक है। और दूसरी चीज़, ये फेक नोटिफिकेशन को ज़्यादा आपको शेयर नहीं करना है। आप खुद ही देख सकते हो यहाँ पे कितनी बड़ी बड़ी गलतियाँ करी हुई है इसने। एक तो यहाँ पे 25 फरवरी को डिटेल्ड मेडिकल एग्जामिनेशन का किया हुआ है और यहाँ पे इसने कॉमन एंट्रेंस एग्जाम जो है कि 28 नवंबर का दिखाया हुआ है, वो भी 2022 का। तो ये तो पूरा जिसने भी ये मतलब एडिट किया हुआ है उस भाई को बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है कि मेडिकल कब होता है और पेपर कब होता है, और इतना बीच में गैप किया हुआ है, जबकि ASSAM RIFLES की फाइनल मेरिट तीन ट्रेडों की आ चुकी है और बाकी के जो चार ट्रेड है उनकी फाइनल मेरिट अब आनी है। तो फाइनल मेरिट के लिए आपको वेट करना है, इस मंथ के एंड में आपकी फाइनल मेरिट तक भी आ जाएगी, तो आप लोग को बिल्कुल टेंशन नहीं करना। और ये जो भी नोटिस आया हुआ है दोस्तों ये पूरा फेक है, इसमें 83 कैंडिडेट का नाम डाला गया है, पता नहीं कौन-कौन कैंडिडेट है ये कैंडिडेट कहीं भी। और ये जो आईडी नंबर है ये अपने मन से, ये आईडी नंबर भी अपने मन से बनाई गई है, ठीक है। पूरा फेक नोटिफिकेशन है, इसको मैंने पूरा जांच कर लिया इसके बारे में, और इसके बारे में मैंने बोला भी है दोस्तों, कंप्लेन भी की है कि ये जिसने भी ये नोटिफिकेशन क्लियर अप किया है और उसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए। बस आप लोग दोस्तों सतर्क रहो और सावधान रहो कि ऐसे नोटिफिकेशन से बचो, क्योंकि अभी फाइनल मेरिट आनी है और ऐसा कुछ बहुत करते हैं लोग अपने आप चैनल को बढ़ाने के लिए और अपने व्यूज़ और लाइक्स पाने के लिए। तो व्यूज़ और लाइक्स के चक्कर में दोस्तों गलत चीज़ का साथ नहीं देना आपको, ठीक है दोस्तों। जय हिंद।